हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कहानी लेखन, यानी कि स्टोरी राइटिंग। बच्चों, कहानी सुनाना व सुनना सभी को अच्छा लगता है। जितने सुंदर ढंग से आप कहानी को प्रस्तुत करते हैं, वह उतनी ही प्रभावी होती है। कहानियों में पशु पक्षियों को पात्र बनाकर प्रस्तुत किया जाए तो वे कहानियाँ बच्चों को बहुत अच्छी लगती हैं। आइए कुछ कहानियाँ हम पढ़ते हैं ध्यानपूर्वक। तो पहली कहानी हमारा, उसका नाम है ऊँट और गीदड़। चंपक वन में बहुत से जानवर रहते थे। उनमें एक ऊँट वो एक गीदड़ भी थे, जो आपस में गहरे दोस्त थे। एक दिन गीदड़ को पता लगा कि नदी पार मीठे मीठे खरबूजों का खेत है। उसके मुंह में पानी आ गया। वह अकेला ही खेत की ओर चल दिया, परंतु नदी किनारे पहुंचकर वह घबरा गया। उसने अपने मित्र ऊंट को अपने साथ ले जाने का निर्णय किया। ऊंट ने गीदड़ को अपनी पीठ पर बिठा लिया और आराम से दोनों ने नदी पार कर ली। फिर दोनों खरबूजों पर टूट पड़े। तभी गीदड़ ऊंट से बोला कि मुझे हुक हुकी आ रही है। ऊंट ने उसे ऐसा करने से बहुत मना किया, परंतु गीदड़ नहीं माना और हूं हूं करने लगा। गीदड़ की हूं हूं सुनते ही खेत वाले आ गए। गीदड़ तो छोटा होने के कारण झाड़ियों में छिप गया, परंतु ऊंट बड़ा होने के कारण कहीं नहीं छिप पाया और खेत वालों ने उसकी जमकर पिटाई की। गीदड़ नदी पर पहुंच चुका था। ऊंट भी बेचारा लंगड़ाता हुआ नदी पर आ गया। ऊंट ने कुछ नहीं कहा। उसने गीदड़ को पीठ पर बिठाया और नदी पार करनी शुरू कर दी। नदी के बीच में पहुंचकर ऊंट ने गीदड़ से कहा कि मुझे लुट लुटी आ रही है। गीदड़ गीदड़ घबरा गया और बोला, नहीं मित्र, लौटना मत, वरना मैं डूब जाऊंगा। परंतु ऊंट नहीं माना और वह नदी में लेट गया। गीदड़ पानी की धारा में बह गया और डूबकर मर गया। बच्चों, कहानी आपने लिखनी है अच्छे से, उसके बाद आपने शिक्षा ज़रूर बतानी है। ये कहानी हमें यह शिक्षा देती है कि बुरे का फल बुरा होता है, अर्थात आप जैसा बुरा करेंगे आपके साथ वैसा ही होगा। गीदड़ ने अपने दोस्त ऊंट को धोखा दिया तो बाद में उसके साथ बुरा हुआ। आपने भी अंत में एक अच्छी सी शिक्षा ज़रूर लिखनी है। आइए अपनी दूसरी कहानी की ओर बढ़ते हैं। हमारी दूसरी कहानी है चींटी और टिड्डा।
एक चींटी और टिड्डे में मित्रता थी। दोनों एक दूसरे के पड़ोसी थे। चींटी दिन भर मेहनत करती और अनाज इकट्ठा करती। टिड्डा घास पर फुदकता रहता। वह दिन भर कुछ काम ना करता और गाना गाता रहता। चींटी ने धीरे धीरे अपना भंडार भर लिया, परंतु टिड्डा यूँ ही मस्ती में समय गवाता रहा। सर्दियाँ आ गई। चींटी सर्दी से बचने के लिए अपने बिल में घुस गई। उसके पास पूरी सर्दी खाने के लिए भंडार भरा था, अतः उसे कोई चिंता नहीं थी। टिड्डे के पास कुछ खाने को ना था। कुछ दिन उसने यूँ ही बिताए। एक दिन भूख के कारण उसकी हालत खराब हो गई। वह ठिठुरता हुआ चींटी के पास गया और उसे आवाज़ दी। चींटी बिल से बाहर निकली और पूछा, क्या हुआ? टिड्डा बोला, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, मुझे थोड़ा अनाज खाने के लिए दे दो। चींटी ने पूछा, गर्मी में तुमने क्या किया? टिड्डे ने कहा, पूरी गर्मियाँ में गाने गाता रहा। फिर चींटी ने कहा तो अब पूरी सर्दी नाचो। अर्थात मेहनत का फल अच्छा ही होता है। चींटी ने पूरी गर्मी मेहनत की और अपने सर्दियों के लिए अनाज बनाया, लेकिन टिड्डे ने यह नहीं किया। चींटी ने सर्दियों में आराम किया, लेकिन टिड्डे को सर्दियों में परेशानी हो गई। तो बच्चों, ये कहानी हमें यह सीख देती है कि हमें कर्म करना चाहिए, दूसरों पर आश्रित नहीं रहना चाहिए। कर्म करेंगे तो हमें हमारे जीवन में सब कुछ मिलेगा, सुख मिलेगा, आनंद मिलेगा। तो बच्चों, इस तरह आपने छोटी-छोटी कहानियाँ लिखने का अभ्यास करना है, उन्हें सुनाना है अपने माता-पिता को, अपने अध्यापक को, अपने मित्रों को ये सुनाएं और लिखने का अभ्यास करें और अंत में शिक्षा अवश्य लिखें। तो उम्मीद करती हूँ ये दोनों कहानियाँ आपको अवश्य पसंद आई होंगी। आप भी इस तरह कहानियाँ लिखने का अभ्यास कार्य जारी रखेंगे। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।